जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे, मैं अभिसार शर्मा। और कार्यक्रम शुरू करने से पहले एक बार फिर आप सबसे मेरी अपील कि मेरे इस कार्यक्रम को व्हाट्सएप और एसएमएस के जरिए कम से कम अपने पांच दोस्तों के साथ साझा कीजिए, फॉरवर्ड कीजिए। और आज मैं आपको यह बतलाने आया हूं कि कल यानी सात नवंबर को बिहार के तीसरे और आखिरी चरण के मतदान है और हर किसी के जहन में यही सवाल है कि कौन जीतने वाला है बिहार। मैं ये तो नहीं बतला सकता कि जीतने कौन वाला है, मगर कौन सबसे ज्यादा रुदाली कर रहा है, कौन आपकी सहानुभूति हासिल करने की कोशिश कर रहा है, कौन बौखला रहा है, यह मैं आपको बतलाने वाला हूं। क्योंकि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह तक ऐलान कर दिया कि यह मेरा अंतिम चुनाव है, यानी कि अपना आखिरी ब्रह्मास्त्र जो कि उन्होंने छोड़ दिया है। यह बात अलग है कि उन्होंने बाद में जाके कहा कि नहीं साहब, मेरा यह मतलब नहीं था। मगर साथ ही हमारी निगाह इस शख्स पर होगी, दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी डोनाल्ड ट्रंप। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो उनके प्रतिद्वंद्वी डेमोक्रेटिक पार्टी के जो बाइडेन इस वक्त उनसे आगे हैं। और दोस्तों, डोनाल्ड ट्रंप की रुदाली जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रही। वो आदमी इस बात को स्वीकार करने को तैयार नहीं है कि जो बाइडेन अगले राष्ट्रपति बन सकते हैं और डोनाल्ड ट्रंप हार सकते हैं। और डोनाल्ड ट्रंप जो है लगातार पूरी प्रक्रिया पर सवाल कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अभी चुनावों को रोक दो, मुझे विजेता घोषित कर दो। जैसे कोई छोटा सा बच्चा होता है ना, बिल्कुल, कि मुझे एक खिलौना चाहिए, बिल्कुल वही हालत हो गई है उनकी। मैं बात करूंगा और उससे एक सीख है भारतीय मीडिया के लिए, क्योंकि अमेरिकी मीडिया ने वहां पर जो किया है वो बहुत ही काबिल तारीफ है, वो मैं आपको बतलाऊंगा। मगर सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे बिहार के चुनावों की। कल नीतीश कुमार ने सबको सख्ते में ला दिया जब उन्होंने यह तक ऐलान कर दिया कि यह मेरा आखिरी चुनाव है। यानी कि या तो वो ये संकेत दे रहे हैं कि हमारी हालत बहुत पतली है, लिहाजा मुझे आप वोट दे दीजिए क्योंकि ये मेरा आखिरी चुनाव है। और इसको लेकर बहुत कड़ी प्रतिक्रिया विपक्ष ने भी दी है। सबसे पहले आप सुनिए नीतीश कुमार कह क्या रहे हैं।
और जान लीजिए, आज चुनाव का आखिरी दिन है, अब परसों चुनाव है और ये मेरा अंतिम चुनाव है। अंत भला तो सब भला। अब आप बताइए, वोट दीजिएगा ना इनको, हाथ उठा के बताइए।
तो सुना आपने, साफ तौर पर कहा कि यह मेरा आखिरी चुनाव। यह बात अलग है कि उन्होंने बाद में जाकर स्पष्टीकरण दिया कि नहीं साहब, हमारा ऐसा कोई मतलब नहीं था। अब इस मुद्दे को लेकर तेजस्वी यादव और चिराग पासवान, इन दोनों चेहरों ने उन पर करारा हमला बोला है। तेजस्वी क्या कह रहे हैं? हम तो कहते थे कि नीतीश जी थक गए हैं और उनका यह बयान जमीनी हकीकत दिखा रहा है। तेजस्वी लगातार नीतीश कुमार पर हमला कर रहे हैं कि नीतीश कुमार थक चुके हैं और उसी बात को वो आगे ले जा रहे हैं नीतीश के इस बयान के बाद। अब सुनिए चिराग पासवान क्या कह रहे हैं। नीतीश जी के इस बयान के बाद उनकी पार्टी का क्या होगा जिन्हें उन्होंने मझधार में छोड़ दिया है? इतने प्रवक्ता जो बेरोजगार हो जाएंगे उनका क्या होगा? तो एक तरह से कहा जा सकता है कि करारा तंज यहां पर चिराग पासवान भी कस रहे हैं नीतीश कुमार के ऊपर। अब सवाल यह किया जाएगा कि नीतीश कुमार इस बात को बखूबी जानते हैं कि उन्हें चुनावी सभाओं में लोग प्याज से मार रहे हैं, नीतीश कुमार मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार इस बात को बखूबी समझते हैं कि बयार जो है, हवा जो है, उनके खिलाफ है। और इसी बात को भारतीय जनता पार्टी भी समझती है और भारतीय जनता पार्टी की भी बौखलाहट जो है वो लगातार सामने उभर कर आ रही है, क्योंकि नीतीश कुमार का गुस्सा तो आप देख ही रहे हैं उनकी सभाओं में। प्रधानमंत्री ने भी अंत में जाकर यह लगातार कोशिश की, मैं किसी तरह से इस पूरे चुनाव को राष्ट्रवाद बनाम देशद्रोही बना दूं या इसमें राम को जोड़ दूं, क्योंकि उन्होंने कहा ना कि जो लोग जंगल राज में विश्वास करते हैं उन्हें भारत माता की जय और जय श्री राम के नारों पर आपत्ति है, यानी कि यहां पर भी राम का सहारा। मगर आप जानते हैं दिलचस्प बात क्या है, और यह अपने आप में बहुत कुछ कहता है। प्रधानमंत्री ने बिहार की जनता को यह खत लिखा है चार पन्नों का, जो इस वक्त आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, और इस खत में ऐसी कोई नई बात नहीं है, कोई नई बात नहीं है जो पहले उन्होंने अपनी किसी सभा में नहीं कही। आप बारह रैलीज कर चुके हैं मोदी जी, बावजूद इसके आपको यह खत लिखने की जरूरत पड़ रही है। इससे आपको पता चल रहा है कि मुकाबला किस कदर कांटे का है, कितना करीबी है। या फिर एक दूसरी सोच यह हो सकती है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो इस मामले में बहुत ही अग्रेसिव है, यानी कि आखिरी लम्हे तक लड़ना चाहती है, और इसके लिए तो हमें उनकी तारीफ करनी चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है कि इससे कई लोग सीख ले सकते हैं। मगर हां, बिहार के इन चुनावों पर हम नजर डालें तो 2015 के चुनावों को मैंने कवर किया था दोस्तों। 2015 के मुकाबले अब 2020 में एक ऐसे माहौल में जब बिहार का सांप्रदायिकरण भी हुआ है, बिहार में पहले कभी सांप्रदायिक दंगे नहीं होते, सांप्रदायिक तनाव नहीं हो रहा था, मगर चौबे जी के लड़के ने जब से वो रैली निकाली उसके बाद से बिहार में भी सांप्रदायिक तनाव शुरू हो गया है। मगर बावजूद इसके 2020 के जो चुनाव थे ना दोस्तों, इतने बदनुमा नहीं थे जितने 2015 के थे।
2015 में आपको याद है गिरिराज सिंह के वाहियात और विवादास्पद बयान। अमित शाह ने तो यह तक कह दिया था कि अगर हम हारे तो पाकिस्तान में पटाखे फूटेंगे, और बहुत ही वाहियात प्रोपेगेंडा जो हुआ और माहौल बद से बदतर हुआ। इस बार वैसा देखने को नहीं मिला है दोस्तों, और इस बात को लेकर मुझे लगता है तारीफ के लायक हैं तमाम राजनेता। हालांकि कोशिश जरूर की गई सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी और सत्ताधारी एनडीए की तरफ से, मगर आप जानते हैं तारीफ के हकदार तेजस्वी यादव भी हैं, क्योंकि जब भी नीतीश कुमार ने उनकी मां पर हमला बोला, उनके आठ आठ नौ नौ बच्चों की बात कर डाली, या उन्हें जंगल राज का युवराज प्रधानमंत्री ने कहा, तो इसका जवाब उन्होंने उसी अंदाज में नहीं दिया। उनका लगातार फोकस नौकरी पर रहा और जनता पर रहा, जिनसे उन्हें जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। आप जानते हैं, चूंकि उनका फोकस नौकरी पर रहा, रोजगार पर रहा, इसलिए इस बार बिहार के चुनावों में माहौल उतना ज्यादा सांप्रदायिकरण नहीं हुआ उसका। भारतीय जनता पार्टी को भी नौकरी के मुद्दे पर आना पड़ा। 10 लाख का जवाब 20 लाख से। मैं आपको बताता हूं, कल ही एक रैली को किस तरह से संबोधित किया तेजस्वी ने, आप खुद देखिए।
मौका देगी तो पहला कदम मेरा मुख्यमंत्री का चलेगा तो 10 लाख नौजवानों को सरकारी नौकरी देंगे। वृद्धा पेंशन 400 से 1000 कर देंगे। निजी शिक्षकों को समान काम समान वेतन का अधिकार देंगे। और जितने स्वयं सहायता समूह है, जीविका दीदी, आंगनबाड़ी, विकास मित्र, इन सभी को नियमित किया जाएगा और मानदेय को दुगना किया जाएगा। अच्छा देखिए, रमई राम जी पुरान है, लेकिन जोश और जज्बा कायम है। अनुभव भी तो हमको चाहिए ना। रमई जी के पास अनुभव की कमी नहीं है, तो हम लोग को एक मौका दीजिए। सीधा आदमी है, जमीनी नेता है, आप लोगों के दुख सुख में ये रहते हैं, आप लोगों के लिए काम करेंगे। उसलिए हम चाहते हैं कि देखिए, चुपचाप चुपचाप चुपचाप।
तो तारीफ करनी चाहिए हमें इस बार बिहार के चुनावों की कि इस बार उतनी गंदगी नहीं थी जितनी हमें पिछले 5 सालों में या 5 साल पहले दिखाई दी। एक और बहुत दिलचस्प चीज दिखाई दे रही है दोस्तों, यह सवाल उठना लाजमी है कि क्या इस वक्त एनडीए में अंतर्विरोध है, एनडीए में तनाव है, क्योंकि नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर खुला हमला बोला है। क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक रैली में कहा था कि नागरिकता बिल आने के बाद जो घुसपैठिए हैं उनको बाहर का रास्ता दिखला दिया जाएगा। पहले आप सुनिए उनका 15 सेकंड का यह बयान, उन्होंने क्या कहा। अब इसके जवाब में नीतीश कुमार ने क्या, वो मैं आपको सुनाऊंगा। सबसे पहले योगी आदित्यनाथ को सुने।
भारत सरकार ने इस बात को भी कहा है, अगर कोई घुसपैठिया भारत की सुरक्षा पर सेंध लगाने का कुत्सित प्रयास कर रहा है, उसे निकाल बाहर करने का कार्य भी करेंगे।
देखिए, नीतीश चाहते तो वो इस मुस्लिम बाहुल इलाके में जहां वो ये बयान दे रहे थे, चाहते तो किसी का हवाला नहीं देना चाहिए था उनको। वो सिंपली ये कहते कि नागरिकता बिल को लेकर काफी गलत अवधारणाएं हैं और मैं ये बात कहलाना चाहूंगा, मगर बगैर नाम लिए उन्होंने योगी आदित्यनाथ पर कैसे हमला बोला वो आप सुनिए।
और ये कौन दुष्प्रचार करता रहता, फालतू बात करता रहता है, यहां से कौन किसको देश से बाहर करेगा? ऐसा इस देश में किसी में दम नहीं है कि हमारे लोगों को, सब हिंदुस्तान के हैं, सब भारत के हैं, कौन इसको बाहर करेगा साहब? ये सब कैसी बात करते रहते हैं यूं ही।
तो देखिए, इसके दो ही जवाब हो सकते हैं। पहला जवाब कि एनडीए के कुनबे में जबरदस्त दरार आ रही है। दूसरी बात, चूंकि वो एक मुस्लिम बाहुल इलाके में हैं इसलिए वो वोट्स हासिल करने के लिए इस तरह के बयानात दे रहे हैं। मगर एक बात तय है कि एनडीए बहुत हाथ पांव मार रहा है। चाहे नीतीश कुमार का यह कहना कि यह मेरा अंतिम चुनाव है, हम्म, वो बोलने की क्या जरूरत थी उन्हें, बाद में उन्होंने स्पष्टीकरण दिया, वो एक अलग बात है। या फिर प्रधानमंत्री का वो खत लिखना, वो भी अपने आप में बतला रहा है कि किस कदर एनडीए हाथ पांव मार रहा है। और तीसरी बात, खराब सेहत की वजह से गृहमंत्री अमित शाह भी जो है नदारद रहे, यानी कि उनकी सेवाएं भी भारतीय जनता पार्टी नहीं ले पाई। हालांकि दो दिन के दौरे में वो पश्चिम बंगाल जरूर गए और आपने देखा था कि किस तरह से जमीन पर बैठकर उन्होंने खाना भी खाया। तो अमित शाह की गैर मौजूदगी भी काफी हद तक भारतीय जनता पार्टी को खली। तो इसलिए ये चुनाव जो हैं बेहद दिलचस्प हो जाते हैं। और इसी के साथ दोस्तों मैं जोड़ूं, जोड़ना चाहूंगा अमेरिका के चुनावों को। इन दो चेहरों पर गौर कीजिए, राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और पूर्व वाइस प्रेसिडेंट जो बाइडेन, जो कि उन्हें चुनौती दे रहे हैं। और इन चुनावों में ट्रंप का वो चेहरा सामने उभर कर आया है जिसमें हम ये कह सकते हैं कि ये रुदाली का बेताज बादशाह है। और मैं किस लिए कह रहा हूं दोस्तों कि देखिए, चुनाव तब पूरे होते हैं जब गिनती पूरी हो जाती है और जो तमाम वोट्स को के हिसाब से यह कोशिश बताई जाता है कि भाई जीत कौन रहा है। अब क्या दिक्कत है कि कोरोना की वजह से कई लोग मेल के जरिए जो है वोट कर सकते थे अमेरिका के चलते।
अब हुआ यह कि जो लोग मेल के जरिए वोट्स भेज रहे हैं, इस बात को लेकर आपत्ति है डोनाल्ड ट्रंप को। अब वो लगातार ये घोषणा कर रहे हैं कि साहब चुनावों को बंद करो और मुझे विजेता घोषित कर दो, मानो कोई छोटा सा बच्चा इस तरह की घोषणा कर रहा हो। आपके स्क्रीन पर दोस्तों ये इनके दो ट्वीट्स हैं, देखिए इन दोनों ट्वीट्स को आप देख सकते हैं ट्विटर ने छुपा दिया है, हटा दिया है। क्यों हटाया मैं आपको बताता हूं, क्योंकि ट्विटर के हिसाब से ट्रंप के बयान फ्रॉड हैं, फर्जीवाड़ा हैं। और उन्होंने बयान क्या दिया था? All of the recent Biden claimed states will be legally challenged by us for voter fraud and state election fraud. Plenty of proof. Just check out the media. We will win America first. इस बयान को हटा दिया। एक और बयान को हटा दिया जिसमें उन्होंने कहा था स्टॉप द फ्रॉड. इस कदर दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी रुदाली कर रहा है। और मैं आपको एक और चीज बतलाना चाहता हूं दोस्तों, वहां की जो मीडिया है उसकी रीढ़ के बारे में। कल ट्रंप जो हैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हैं और फिर वही रोना कि मैं जीत रहा हूं, चुनावों को बंद कर दो, मुझे विजेता घोषित कर दो, सब फ्रॉड है, फलाना है, ढिमकाना है। बगैर सवालों का जवाब दे दिए ये जो हमारे देश के भक्तों का फेवरेट है डोनाल्ड ट्रंप, ये पलायन कर गए, भाग गए। अब देखिए पत्रकार उन्हें किस तरह से सवाल कर रहे हैं जैसे ये शख्स भागता है। देखिए video.
Uh, as you know, I've claimed certain states, and uh, he's claiming states, so we can both claim the states, but ultimately I have a feeling judges are gonna have to rule. But there's been a lot of shenanigans, and we can't uh, stand for that in our country. Thank you very much.
Why are you lying to the American people about that? Why are you so delusional?
बात यही नहीं है दोस्तों, कम से कम तीन चैनल्स ने, तीन चैनल्स ने डोनाल्ड ट्रंप का बॉयकॉट किया था। जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप का यह भाषण शुरू हुआ, तीन चैनल्स ने उसका बॉयकॉट किया। और जानते हैं क्यों? यह कहते हुए कि डोनाल्ड ट्रंप जो कह रहे हैं वो देश की जनता को बरगला रहे हैं, उन्हें भड़का रहे हैं, उन्हें झूठ बोल रहे हैं। इससे कहते हैं मीडिया की रीढ़। यहां तो दिक्कत यह है कि आप सवाल पूछें तो उस पर लोगों को नौकरी से निकाल दिया जाता है, लोगों पर एफआईआर दर्ज कर दी जाती है, जेल भेज दिया जाता है अपना काम करने के लिए। हमारे देश में यह होता है। और अब आप देखिए दोस्तों किस तरह से एक चैनल ने डोनाल्ड ट्रंप के प्रेस कॉन्फ्रेंस को बीच में रोका और कहा कि डोनाल्ड ट्रंप जो कह रहे हैं गलत कह रहे हैं। देखिए,
Good evening. I'd like to provide the American people with an update on To protect the integrity of our very important 2020 election. If you count the legal votes, I easily win. If you count the illegal votes, they can try to steal the election from us. If you count the votes that came in late, we're looking at them very strongly, but a lot of votes came in late. I've already decisively won many critical states, including massive victories in Florida, Iowa, Indiana, Ohio. To name just a few, we won these and many other victories despite historic election interference from big media, big money, and big tech, as everybody.
Okay, here we are again in the unusual position of not only interrupting the President of the United States, but correcting the President of the United States. And Ari Melber, don't go far, uh, given that you are our chief legal correspondent. There are no illegal votes that we know of. There has been no Trump victory that we know of.
तो डोनाल्ड ट्रंप की रुदाली बदस्तूर जारी है और हमारे न्यूज चैनल्स क्या कर रहे हैं आप देखिए। जी न्यूज ने शायद एक या दो दिन पुराना चुनाव है, इस चुनाव को राष्ट्रवाद बनाम मुस्लिम कार्ड, यानी कि इनका बस चले दोस्तों तो हर जगह अमेरिका में भी हिंदू मुस्लिम कर दें, वहाँ पर भी हिंदू मुस्लिम तनाव कर दें। भारत में तो तुम कर ही रहे हो भैया, हम्म, क्यों बबुआ, भारत में तो तुम वो कचरा कर ही रहे हो, अब तुम अमेरिका में भी वो करना चाहते हो, कमाल है। मतलब अमेरिका के चुनाव में भी इन्होंने मुस्लिम कार्ड एक तरह से घुसा दिया है। और बहुत अच्छा कहा इनके कार्य, इनके चैनल के संपादक में, ये देखिए कि अब तो पत्रकारिता छोड़ने का वक्त आ गया। हालाँकि मैं जानता हूँ कि ये खबर एक और जो इस सरकार का चाटुकार पत्रकार है, जो इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ न्यायिक हिरासत में है, उस पर था, मगर बिल्कुल सही कहा इन्होंने, अब पत्रकारिता छोड़ने का वक्त आ गया है। मुझे ऐसा लगता है कि इन तमाम चैनल्स को जो इस तरह से समाज में जहर बोते हैं ना, उन्हें कोई हक नहीं है पत्रकारिता करने का। खैर, मैं बात कर रहा था अमेरिकी चुनावों की। मैं आपको सुनाना चाहता हूँ कि ट्रंप के जो प्रतिद्वंद्वी हैं जो बाइडेन, वो किस तरह से सूझबूझ से, समझदारी से अपना बयान दे रहे हैं। उनका यह बयान सुनिए जिसमें वो दो बातें कह रहे हैं। पहली बात कि जब तक आखिरी वोट नहीं पड़ेगा तब तक इन चुनावों को पूरा नहीं माना जाएगा। और दूसरी बात, कोरोना के संकट को लेकर उनकी लगातार बातचीत हो रही है, यानी कि जो बाइडेन भी कहीं ना कहीं अपने आप को राष्ट्रपति समझ रहे हैं। मेरा मशवरा उनको भी कि भैया अभी नतीजों का इंतजार कर लीजिए, उसके बाद आप ये कर सकते हैं। जो बाइडेन ने क्या कहा आप सुनिए।
Senator Harris and I just completed uh, briefings on both COVID and the economic crisis facing this nation. And we're reminded again of the severity of this pandemic. Cases are on the rise nationwide, and we're nearing 240,000 deaths due to COVID. And our hearts go out to each and every family that has lost a loved one to this terrible disease. In America, the vote is sacred. It's how people of this nation express their will. And it is the will of the voters, no one, not anything else, that chooses the President of the United States of America. So each ballot must be counted. And that's what we're going to see going through now. And that's how it should be. Democracy is sometimes messy. It sometimes requires a little patience as well. But that patience has been rewarded now for more than 240 years with a system of governance, governance <clears throat> that's been the envy of the world. And we continue to feel, Senator and I, we continue to feel very good about where things stand.
तो आज के इस कार्यक्रम का यह मकसद था दोस्तों कि जब आपके सामने आपको हार दिखाई दे रही होती है या हार का डर होता है तो हमारे राजनेता किस तरह की रुदाली करते हैं, किस तरह के खेल खेलते हैं। और हमारा जो कार्यक्रम है ना बोल कि लब आजाद हैं तेरे, वो इन्हीं पैतरों को एक्सपोज करना, इन्हीं चीजों को आपके सामने लाना। मैं अंत में एक ही चीज कहना चाहूंगा, डोनाल्ड ट्रंप, खैर उन्हें क्या कहूं या अपने ही प्रधानमंत्री या नीतीश जी से क्या कहूं, देखिए आप लोग जीत जाएंगे, पूरा विश्वास रखिए उस बात को लेकर, मगर जनता को मूर्ख मत समझिए। जब आप इस तरह के बयानात देते हैं ना, आप अपनी असुरक्षा तो दिखा ही रहे हैं, मगर आप इसके जरिए यह समझ रहे हैं कि जनता आपको नहीं समझ रही है। आप जनक, जनता को मूर्ख समझते हैं। हम्म, कृपया ऐसा मत समझिए। तो बोल कि लब आजाद हैं तेरे में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।